नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से इलेक्शन के दौरान आपको trading करनी चाहिए। देखो, इलेक्शन आने वाले हैं और उससे पहले मार्केट में कितनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी रह सकती है, किस तरीके से आपको प्रीमियम थोड़े हाई मिलेंगे और आपके व्यू के हिसाब से आपको किस तरीके के प्लान बना सकते हो। अगर मान लो जैसे अभी एनडीए की गवर्नमेंट आने के चांसेस दोबारा से थोड़े ज़्यादा लग रहे हैं और मान लो एग्जिट पोल में भी यही दिखाते हैं, तो उस टाइम पर किस तरीके से आपको बिहेव करना है और किस तरीके की स्ट्रेटेजी आप बना सकते हो। एक हम स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे किस तरीके से नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी भी आप बना सकते हो कि भाई आपको पता नहीं है कि भाई कौन सी सरकार आएगी, पर अगर आपको पता है कि भाई इतना पॉइंट मूवमेंट आएगा मार्केट में कि भैया ये 2000 पॉइंट की एक रेंज रह सकती है कि ऊपर 2000 पॉइंट जा सकता है या नीचे 2000 पॉइंट आ सकता है भाई इन केस, तो उस केस में आप भाई कौन सी सेटअप के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो और किस तरीके से प्लान कर सकते हो, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं, आ जाते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं कि देखो यहाँ पे प्लान क्या रहना चाहिए। अब बहुत सारे लोग क्या है कि यहाँ पे देखो इलेक्शन अपने भाई यहाँ पे रिजल्ट जो आएगा भाई इलेक्शन के डेट में आपको बता देता हूँ भाई, इलेक्शन डेट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा, देखो अलग अलग फेज में इलेक्शन होंगे ना, और लास्ट जो भाई है ना पोलिंग डेट स्टार्ट होगी भाई अप्रैल 19 से, तभी से आप मान के चलो कि यहाँ पे भाई है ना यहाँ पे इलेक्शन के लिए वॉलेटिलिटी चालू हो जाएगी जब से पोलिंग चालू होगी, क्योंकि धीरे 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 भाई जनता का ओपिनियन पोल आने लग जाएंगे। वैसे तो देखो इंडिया में रूल है कि भाई कोई भी ओपिनियन पोल वगैरह इलेक्शन के पूरा कंप्लीट भाई लास्ट सातवीं फेज कंप्लीट होने से पहले नहीं आना चाहिए, फिर भी आपको धीरे धीरे न्यूज़ वगैरह से थोड़ा अंदेशा लगने लगता है और मार्केट एक डायरेक्शन अपनी फिक्स कर लेता है उसके हिसाब से। बाकी रिजल्ट डेट रहेगी 4 जून, तो आप ये मान के चलो भाई मंथली एक्सपायरी जून की अभी आपके लिए खुली होगी, तो उसके अंदर आप प्लानिंग कर सकते हो कोई भी स्ट्रेटेजी अगर आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हो कि भाई इलेक्शन का रिजल्ट का इंपैक्ट जिस स्ट्रेटेजी पे आपको पड़ेगा या फिर जहां तक मार्केट जा सकता है। यहाँ 7 फेजेस में टोटल इलेक्शन होने वाले हैं और 7वें फेज का आखिरी पोलिंग डेट भाई 1 जून और रिजल्ट आएगा अपना 4 जून को। तो इस तरीके से इलेक्शन अपना रहने वाला है। तो इसके अंदर आपको किस तरीके से प्लान करना है, देखो सबसे पहले एक डिस्कस कर लेते हैं। 1 जून को भाई यहाँ पे भाई आखिरी पोल है, तो उसके बाद में क्या होगा भाई 4 जून को जब रिजल्ट है ना, देखो रिजल्ट वाला दिन अलग होता है, उसके लिए एक अलग स्ट्रेटेजी होती है। पर अभी क्या कर सकते हो आप भाई ना, इलेक्शन में आपको तो अभी से बड़ा पैसा बनाने की आप सोच रहे हो कि भाई अभी मैं क्या प्लानिंग बनाऊं, तो 1 जून के दिन है ना भाई यहाँ पे फिर क्या है ना, मतलब एग्जिट पोल आपको दिखाई देंगे ना। अब बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा भाई एग्जिट पोल क्या होता है, तो मैं समझा देता हूँ ये क्या होता है। ये एक सिस्टम होता है, उसके अंदर क्या बहुत अलग अलग जैसे न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन हो गई और भी ऑर्गेनाइजेशन होती है, वो क्या करती है कि भाई 25 से 30 हज़ार की एक सैंपल साइज रखती है, उसके अंदर भाई जनता से जैसे ही वो भाई पोलिंग बूथ से बाहर निकलते हैं तो वहाँ पे उनसे पूछा जाता है, क्योंकि वो बिल्कुल फ्रेश मेमोरी में रहता है भाई किसको आपने वोट दिया है, क्या रीज़न रहा, तो ये सारी डिटेल्स को एक सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो पूछते हैं, उसके आधार पे भाई उनका जो भी वोट होता है उसको रिकॉर्ड कर लिया जाता है और उसके आधार पे वो अपना एक रिजल्ट अनाउंस करते हैं कि भाई उनको क्या लग रहा है कि भाई एनडीए कितनी जीतेगी, कांग्रेस जितनी जीतेगी, या फिर जो भी पार्टीज है वो कितनी कितने भाई यहाँ पे जीत सकती है सीट्स और किस तरीके से इलेक्शन का रिजल्ट रह सकता है। वैसे अगर आप पास रिकॉर्ड देखने जाओगे तो एग्जिट पोल भाई यहाँ पे जो लास्ट एग्जिट पोल है वो थोड़े ठीक थे, उसके अलावा लास्ट उससे लास्ट जो भी एग्जिट पोल आप देखोगे ना वो बिल्कुल गलत ही साबित हुए थे। तो वही ऐसा नहीं है कि एग्जिट पोल में कुछ पता लग गया है तो आप उस पर पूरा दांव खेल लो कि भैया एग्जिट पोल में यहाँ पे ये जीत गया तो अब मैं पूरा पैसा इसमें लगा देता हूँ, उस तरीके से आप प्लान नहीं करते। पर आप ये देख सकते हो कि भाई एग्जिट पोल के हिसाब से कुछ पैसे लगा के देखो, आपको इलेक्शन के टाइम पे एक फिक्स अमाउंट रखना पड़ेगा कि एग्जिट पोल के आधार पे मैं कितना रिस्क लूंगा, कि भाई एग्जिट पोल के आधार पे मेरे को भाई दस हज़ार का रिस्क लेके चलना है, दस हज़ार रुपये मेरे जीरो हो जाए, एग्जिट पोल के हिसाब से मैं पैसा लगाऊंगा, या तो मेरे दस हज़ार जीरो हो जाएंगे या फिर भाई मैं यहाँ से बड़ा पैसा लगा लूंगा कि भैया मेरे को पता है कि भाई दस हज़ार का एसएल मैं एग्जिट पोल के आधार पर लेने को तैयार हूँ और इलेक्शन डे पे मैं क्या भाई यहाँ पे रिस्क लेने को तैयार हूँ। इलेक्शन डे पे आपको भाई पता है कि भाई कभी जीतेगी भाई शुरुआत शुरुआत देखो इलेक्शन डे पे होता क्या है जनरली आप देखोगे ना किस तरीके से यहाँ पे भाई है ना गेम बनाया जाता है। जितने भी न्यूज़ चैनल आप देखोगे ना वो क्या करेंगे, वो क्या करेंगे सुबह सुबह के टाइम पे, जैसे मान लो अभी हम इमेजिनरी मान के चल रहे हैं कि मान लो जैसे बीजेपी को ही दोबारा जीतना है, ठीक है। अब क्या होता है कि अगर सेम पार्टी दोबारा जीतती है ना, उस केस में क्या होता है कि भाई यहाँ पे आ, लोगों को मतलब यानी मार्केट के लिए एक पॉजिटिव साइन है, क्योंकि उनकी पॉलिसी सेम रहेगी, कोई नया चेंज नहीं आ रहा, कोई भाई नई जो स्कीमें चल रही थी उनको कर, कोई ख़त्म नहीं कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें रहती है। और भाई बीजेपी थोड़ा भाई है ना मतलब यानी जो बड़े बिजनेसमैन है उनका साथ भी देती है, तो उस वजह से भी एक पॉजिटिवनेस मार्केट में रहेगी और कंटिन्यूस अगर भाई वही सरकार आती है तो वो एक मार्केट के लिए पॉजिटिव साइन होता है। तो उस केस में क्या होता है कि मार्केट बढ़ता है, ठीक है। तो अब यहाँ क्या किया जाता है भाई, एक गेम किया जाता है, ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशन बड़े चैनल्स होते हैं ना, ये क्या करेंगे सुबह सुबह जब इलेक्शन का रिजल्ट डे होता है ना उस दिन क्या करते हैं, ये पहले ये जानबूझ को आपको दिखाएंगे कि जैसे कि भाई कांग्रेस इतनी सीटों पे आगे चल रही है, ये इतनी सीटों पे आगे चल रही है, और वहां पे इस तरीके का सेंटिमेंट बताएंगे, क्योंकि ना मार्केट अभी क्या सोच के चल रहा है ना कि बीजेपी वापस जीतने वाली है, तो मार्केट भाई देखो कंटिन्यूस रैली के अंदर है और ऊपर की तरफ का बायसनेस अपने को भी रखना चाहिए, क्योंकि डेफिनेटली ऐसा होते हुए दिख रहा है अभी, है ना। तो उस दिन क्या करते हैं ये, उस दिन जानबूझ के सुबह के टाइम पे आपको ऐसा थोड़ा फील करवाया जाएगा कि मार्केट में भैया बीजेपी हार सकती है, या फिर भाई यहाँ पे तो गठबंधन की सरकार बन रही है, या फिर सरकार बन ही नहीं रही है, इस टाइप की फील आपको दिला के पहले मार्केट को यहाँ पे 300-400 पॉइंट यहाँ पे सीधा सीधे फॉल करवा दिया जाता है। आपको भाई जिस डायरेक्शन में मार्केट को जाना है ना उसके अपोजिट पहले मूव दिखाया जाएगा, आपको एहसास कराया जाएगा कि भाई यहाँ ये नहीं हो रहा जो आप सोच के बैठे थे, आप वहां घबराओगे। तो अब आपको क्या देखना है उस दिन, एक तो क्या एक इलेक्शन डे के दिन क्या ध्यान रखना है कि 300-400 पॉइंट या फिर भाई 200 पॉइंट अगर मार्केट नीचे आ रहा है ना, और भाई अगर वहां से तुरंत रिवर्स कर जा रहा है ना, तो आप समझ जाओ कि ये गेम में आपको फंसाने की कोशिश थी।
तो भाई आपको बिल्कुल भी उसके साथ नहीं जाना। पर अगर मान लो 300-400 पॉइंट नीचे आता है और वहां कंटिन्यूस करके फिर अगर डाउन साइड अगर भाई यानी ब्रेक कर रहा है, तो आप समझ जाओ कि बिल्कुल ये जो पोल में रिजल्ट आ रहे हैं वो सही है जो ये दिखा रहे हैं अभी। अदरवाइज आपको भाई है ना नेगेटिव साइड में या जो सुबह सुबह के रुझान है ना उस दिन सुबह सुबह आपको इस तरीके से नहीं सोचना है जो भाई न्यूज़ में दिखा रहे हैं, क्योंकि न्यूज़ वाले ये गेम करते ही है और इस गेम में फंसना नहीं है अपने को। ये मेरा पर्सनल मतलब यानी ओपिनियन है, मैंने जितना भी ऑब्जर्व किया, जितना पास्ट में देखा कि इस तरीके का व्यवहार मार्केट का उस दिन रहता है। तो अभी के लिए क्या है, देखो एक तो हम स्ट्रेटजी देखेंगे कि भाई एग्जिट पोल के हिसाब से क्या करेंगे। एक तो हम डिसीजन लेंगे कि भाई एग्जिट पोल जो आएगा उस हिसाब से भाई हम एक रिस्क फिक्स कर लेंगे, एग्जिट पोल के हिसाब से दाम लगाएंगे। अगर एग्जिट पोल में भाई बीजेपी ही जीत रही है, सब क्लियर दिख रहा है, तो वहां पे हम भाई नेकेड कॉल खरीदेंगे, पर वो ध्यान रखेंगे कि हमारा स्टॉप लॉस फिक्स होना चाहिए। ओटीएम कॉल खरीदेंगे, इतने की खरीदेंगे कि अगर हमको पता होना चाहिए कि ये अगर हमारे अपोजिट जाए तो यहाँ पे हमारे दस हज़ार रुपये या पंद्रह हज़ार रुपये, अलग अलग सबका रिस्क एपेटाइट होता है, वो मेरे चले जाएंगे, ठीक है। वहां पर हम क्या करेंगे, एग्जिट पोल के हिसाब से कम से कम यहां पे भाई पाँच सौ से छह सौ पॉइंट ओटीएम खरीदेंगे निफ्टी की मिनिमम। एक तो प्लान रहता है ये एग्जिट पोल के हिसाब से। दूसरा प्लान क्या रहता है, अभी क्या प्लान रहेगा मैं वो भी बताऊंगा। और इलेक्शन डे पे क्या प्लान होता है भाई, वैसे तो मैं उस दिन भी लाइव रहूंगा तो आपको बताऊंगा। इलेक्शन डे पे क्या करते हैं लोग, है ना, इलेक्शन डे पे आप एक काम कर सकते हो, जैसे एग्जिट पोल में आपको पता लग गया ना। अब देखो दो तरीके के लोग होते हैं इसमें ना, कि एग्जिट पोल के हिसाब से पैसा लगा लिया। एक होते हैं कि वो जो ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं कि ठीक है भैया मेरे को तो फुल रिस्क में खेलना है, मेरे पास इतनी कैपिटल नहीं है कि मैं भाई बहुत बड़ा पैसा यहाँ पे लगा के देख सकूँ, क्योंकि इलेक्शन के रिजल्ट से पहले प्रीमियम हाई रहेंगे और जैसे ही रिजल्ट आ जाता है एक तरफ के प्रीमियम बहुत तगड़ा तेजी से टूटने वाले हैं। तो आप क्या कर सकते हो, इलेक्शन के दिन दो, दो तरीके की स्ट्रेटेजी बना सकते हो। एक क्या कर सकते हो आप, है ना, ओटीएम भाई बहुत दूर की कॉल, ओटीएम कॉल और ओटीएम पुट दोनों शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है, दोनों बेच कर सकते हो, है ना, दोनों बेच सकते हो भाई। यहां से भैया जैसे यहां पे चल रहा है, मान लो इलेक्शन के डे के दिन मार्केट चलता है भैया तेईस हजार पाँच सौ पहुंच जाता है वहां पे, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे आपने शॉर्ट कर दिया भाई पच्चीस हजार या फिर भाई मैं चौबीस हजार पाँच सौ का कॉल को शॉर्ट कर दिया। मेरे को पता है भाई हजार पॉइंट निफ्टी ट्रेवल नहीं करेगा, अगर मेरे को ऐसा लगता है तो मैंने वो शॉर्ट कर दी और यहाँ पे बाईस हजार पाँच सौ की पुट शॉर्ट कर दी। एक तो होती है स्ट्रेटेजी है। अब इसके अंदर भाई दोनों शॉर्ट करोगे तो इसमें मार्जिन चाहिए होगा ज़्यादा, डेफिनेटली ज़्यादा चाहिए होगा, है ना। तो एक तो होती है कि भाई जो ज़्यादा भाई है ना, मतलब यानी जिनके पास कैपिटल है, कोई दिक्कत नहीं है कैपिटल की, वो तो कर सकते हैं कि भाई यहाँ पे हज़ार हज़ार पॉइंट की निफ्टी की भाई ओ हम कॉल और पुट दोनों शॉर्ट कर सकते हैं ना। एग्जिट पोल के हिसाब से मैंने बता दिया, वहां नेकेड ऑप्शन लोगे फायदे में रहोगे, क्या दिक्कत है भाई, दस हज़ार पाँच हज़ार का रिस्क लेके देखना पड़ेगा। बड़ा पैसा बनाना है भैया कि यहाँ दस हज़ार लगा के और मेरे भाई यहाँ पे बन जाए कि भाई दस हज़ार लगाऊं तो मेरे चालीस हज़ार पचास हज़ार का प्रॉफिट हो जाए, चार पाँच गुना करना है तो आपको भाई वहाँ पर रिस्क लेना पड़ेगा। वीकली एक्सपायरी में वो रिस्क लेंगे, वो भी जिस दिन जिसकी एक्सपायरी होगी इलेक्शन के दिन उस तो हम यहाँ पर ट्रेड करने की प्लान करेंगे, तो उस तरीके से प्लान होता है, ठीक है। यहाँ पे इसमें क्या कर सकते हैं, दूसरा एक तो हो गया भाई इलेक्शन के डे के दिन कि मैं दूर दूर की ओटीएम भाई कॉल और पुट शॉर्ट कर लूँ कि भाई हज़ार पॉइंट या पंद्रह सौ पॉइंट की इसके अंदर अंदर मार्केट रहेगा, इससे ज़्यादा क्योंकि ट्रैवल करेगा नहीं, क्योंकि मार्केट पहले फैक्टर इन कर चुका है। अगर बीजेपी जीती तो इससे बड़ा ट्रेवल नहीं करना है। इन केस भाई जो कि चांसेस कम है कि अगर बीजेपी हार जाती है तब आपको इस वाली स्ट्रेटेजी में भी लॉस हो सकता है। देखो लॉस कहीं भी हो सकता है पर लॉस लिमिटेड होगा जब आप कॉल और पुट दोनों को शॉर्ट करोगे ना, एक लिमिट में होगा। मैं अभी बताऊंगा स्ट्रेटेजी बना के कि किस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे दूसरा प्लान क्या हो सकता है कि भाई वहाँ इलेक्शन डे के दिन भी आप भाई वहाँ पे जैसे एग्जिट पोल में खरीदा आपने, सुबह देखा, एक बार देखा कि भाई यहाँ पे शुरुआती रुझान किसके आ रहे हैं और भाई लगभग बारह एक बजे तक फिक्स हो चुका होता है कि भाई ये पार्टी जीतने वाली है, उसी डायरेक्शन का आपने भाई ओटीएम कॉल और पुट खरीद लेना है। जिस डायरेक्शन में यहाँ पे अगर बीजेपी जीत रही है कॉल खरीद लोगे आप ओटीएम, अगर यहाँ पे भाई बीजेपी हारते हुए दिख रही है, इक्वल वाला मामला दिख रहा है, तो आप तुरंत पुट की तरफ प्लान कर लोगे, क्योंकि गठबंधन की सरकार भी अच्छी नहीं है। अभी सरकार बिल्कुल भाई मेजोरिटी की सरकार है कि भाई सीधा सीधा बात है कि भाई जो डिसीजन भाई यहाँ पर पार्टी ले रही है वो एग्जीक्यूट हो रहा है। ये देश के लिए कैसा है ये सब मैं डिस्कस नहीं कर रहा, मैं सिर्फ स्टॉक मार्केट के पर्सपेक्टिव से इसको डिस्कस कर रहा हूँ। तो वो भाई स्ट्रांग डिसीजन ले पाती है अगर भाई एक ही पार्टी की सरकार होती है, फुल फ्लेजेड सरकार होती है, तो उस तरीके से आपको देखना है। तो ये तो हो गए दो प्लान। अब हम क्या करेंगे कि भाई ये तो हो गए भाई, तब क्या होगा। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि भाई अभी क्या होगा, इस चीज को हम कब डिस्कस कर सकते हैं। ये तो हो गया भाई हम इलेक्शन डे पे कैसे प्लान कर सकते हैं, तो मैंने क्या चीजें बताई है ना, एक बार रिपीट कर देता हूं कि भाई यहाँ पे पहली तो बात हो गई भाई एग्जिट पोल के हिसाब से आपको क्या करना है, एक रिस्क ले लेना है। एग्जिट पोल में जिसकी तरफ भाई अगर जीत की तरफ है तो कॉल खरीद के बैठेंगे और हार की तरफ है तो पुट खरीद के बैठेंगे। दूसरा क्या है भाई एग्जिट पोल क्या है भाई, सारों के देखोगे आप, सारों का भाई एवरेज लगा लोगे भाई क्या नजर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। दूसरा क्या सिनेरियो है, इलेक्शन के दिन क्या करोगे भाई, मैंने दो तरीके की स्ट्रेटेजी बता दी कि भाई या तो आप क्या कर सकते हो भाई फुल रिस्की आदमी हो तो आप भाई इलेक्शन के दिन भी क्या कर सकते हो भाई, यहाँ पे एग्जिट पोल पे बहुत सारे लोग नहीं करते, पर इलेक्शन के दिन आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे कॉल खरीद के बैठ सकते हो अगर भाई बीजेपी जीत रही है, नेकेड ऑप्शन यहाँ पे ले सकते हो। दूसरा क्या है कि भाई थोड़ा सेफ हो, इतना रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो भाई इलेक्शन के दिन साढ़े बारह बजे से पहले कोई डिसीजन मत लो, उसके बाद में जो जीतता हुआ दिख रहा है उस तरीके की पोजीशन यहाँ पे ले लोगे।
तीसरी क्या है भाई कि आपको भाई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना, पर आपको पता है कि भाई इलेक्शन के दिन भाई बड़ा मोमेंटम आएगा, उसके बावजूद आपको पता है भाई 1500 पॉइंट छोड़ के अगर मार्केट नहीं जाना है तो भाई उस दिन प्रीमियम हाई होते हैं, तो सुबह पहले ले लो या एक दिन पहले ले लो, उस दिन जब भाई रिजल्ट आ जाएगा तो एकदम से जब प्रीमियम में जो ड्रॉप आएगा ना, क्योंकि आपने कॉल और पुट दोनों शॉर्ट कर रखी है, जो एकदम से ड्रॉप आएगा ना वो आपके भाई पोर्टफोलियो में आ जाएगा, तो उससे आप पैसा बना सकते हो कॉल और पुट दोनों शॉर्ट करके, ठीक है। तो ये तीन स्ट्रेटजी हो सकती है भाई इलेक्शन के दिन की। इसके अलावा इलेक्शन के दिन भी भाई है ना कि एक भाई बड़ा मूव आएगा अगर ऐसा फिक्स है और अपने को भाई बहुत ज़्यादा मेजर रिस्क लेना होता तो अगर भाई वहाँ पे मैं एक आ, बाद में एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं क्लियरली बताऊंगा कि मैं ये कॉल और पुट में प्लान करने की सोच रहा हूँ, इसमें ये रिस्क रहेगा, तो उसको और देखेंगे। अभी क्या है, इस वीडियो को एंड करते हैं और अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ये तो हो गई भाई तब की बात। अगर मेरे को भाई कल ही लेना है कि भाई इलेक्शन की जो रैली वैली आनी है या अभी मार्केट जाएगा, तो भाई एक तो नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी भाई इलेक्शन के हिसाब से मुझे क्या लेनी है, और एक भाई मेरे को भाई बीजेपी जीतती हुई दिख रही है तो भाई बुल बुलिश साइड में मेरे को क्या ट्रेड लेनी है, ये वीडियो में हम करेंगे अगले में डिस्कस। इस वीडियो ये थोड़ा लंबा हो जाएगा तो इसको खत्म करते हैं अभी। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई लाइक कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना भाई, दोनों काम आपको कर देना है। इसके अलावा अगर भाई कोर्सेज वगैरह प्लान कर रहे हो तो वेबसाइट है हमारी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको tredingwithkarol.com, वहां पे जाके कंप्लीट ट्रेडर कोर्स आप प्लान कर सकते हो। और ये जो प्लेटफॉर्म दिख रहा है भाई ये धन का, अगर ये यूज करना चाहते हो तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि अभी क्या एक्शन ले सकते हैं। अगर अभी हमको भाई इलेक्शन के बेसिस पे पैसा लगाना है तो वो कहाँ लगा सकते हैं, नॉन डायरेक्शनल मूव कैसे पकड़ सकते हैं और बुलिश मूव कैसे पकड़ सकते हैं, तो दोनों देखेंगे अगले वीडियो के अंदर।